शीला रोई जा रही थी और बार बार अर्जुन से माफी मांग रही थी।
आप हैं कौन? क्या दुश्मनी है आपकी हमारे परिवार से? और रिया, उसे कैसे जानती हैं आप? प्लीज बताइए। मैं आपकी उम्र का लिहाज कर रहा हूं, लेकिन आप मुझे मजबूर मत कीजिए गलत तरीके से पेश आने के लिए।
शीला रोते हुए बोलती है, मैं मैं प्रियंका की माँ हूँ।
व्हाट? आप प्रियंका की माँ हैं, लेकिन मॉम ने तो आज तक आपके बारे में कभी कुछ नहीं बताया।
शीला चुप रह जाती है।
आप चुप क्यों हैं? पूरी बात बताइए।
शीला बोलना शुरू करती है, इस सब की शुरुआत आज से नहीं बल्कि चौबीस साल पहले हो चुकी थी।
चौबीस साल पहले मतलब?
जब तुम्हारी माँ की मौत हुई थी तब दीदी यानी कि तुम्हारी सौतेली माँ मिसेस तनुजा सिंघानिया ने नया नया Singhania group of industries join किया था एज पर्सनल असिस्टेंट। शुरू से ही वो बहुत महत्वाकांक्षी थी। बड़ा घर, गाड़ी, एक ऐश और आराम की जिंदगी उनका शुरू से सपना रहा था। हमारे माता पिता दोनों गुजर चुके थे और अब हम सिर्फ दोनों बहनें ही थी। उन्हीं दिनों तुम्हारी अपनी माँ गुजर गई थी। तुम्हारे पिता तुम्हारी माँ से बहुत प्यार करते थे। उनके जाने का गम और तुम्हारी जिम्मेदारी के बीच वो पिस रहे थे। दीदी ने इस बात का फायदा उठाकर तुम्हारे पिता के करीब आना शुरू कर दिया। उन्होंने तुम्हारे पिता के सामने ऐसी छवि बनाई कि तुम्हें एक माँ की जरूरत है और वो उस कमी को पूरा कर सकती है। तुम्हारी परवरिश के बारे में सोचकर सिंघानिया साहब ने दीदी से शादी कर ली। अर्जुन धीमी आवाज में कहता है।
लेकिन वो वो मुझसे बहुत प्यार करती है।
उसकी आवाज में एक अनजाना डर था कि जैसे वो सब कुछ समझकर भी समझना नहीं चाहता था। जो छवि उसके मन में उसकी माँ की थी वो उसमें कोई दाग नहीं लगने देना चाहता था। वो तुमसे नहीं, तुम्हारी नाम जो प्रॉपर्टी है उससे प्यार करती थी। अर्जुन एकदम सन्न खड़ा रह जाता है। उनकी बात सुन रहा था। उसकी आंखों के सामने उसकी माँ का चेहरा घूम रहा था।
आप उनकी बहन है, ये बात उन्होंने मुझे क्यों नहीं बताई? प्रियंका ने भी कभी आपका जिक्र नहीं किया।
मैंने भी दीदी की तरह एक रईस आदमी से शादी करी थी, लेकिन वो पहले से शादीशुदा था। जब प्रियंका हुई तब उसने हम दोनों को घर से बाहर निकाल दिया। सिंघानिया साहब ने प्रियंका की पूरी जिम्मेदारी ले ली, लेकिन बदले में मुझे उससे दूर रहने को कहा ताकि उसे कोई परेशानी ना हो।
इन सब बातों का रिया से क्या संबंध है? और आपने उस लॉयर की पत्नी अनु कुमार के अकाउंट में एक करोड़ रुपए क्यों भेजे? और ये पैसे आपके पास कहां से आए?
अपना मन मजबूत कर लो अर्जुन, क्योंकि अब जो मैं कहने जा रही हूँ मुझे नहीं पता कि तुम कैसे रिएक्ट करोगे।
जब इतना सुन लिया तो आगे का भी सुन ही लूंगा।
उसकी आंखों में आंसू थे। दीदी ने शुभम के मन में शुरू से ही तुम्हारे खिलाफ चीजें भरी। उसके मन में सगी और सौतेले की भावना डाल दी। धीरे धीरे सिंघानिया साहब के सामने दीदी का असली चेहरा आने लगा, लेकिन चीजें इतनी आगे बढ़ चुकी थी कि वो कुछ नहीं कर सकते थे। उन्हें तुम्हारे भविष्य की चिंता होने लगी थी, इसलिए उन्होंने चुपचाप अपनी वसीयत बदलवा दी, जिसमें उन्होंने प्रॉपर्टी का पचहत्तर परसेंट शेयर तुम्हारे नाम कर दिया और बचे हुए पच्चीस परसेंट शुभम के नाम, वो भी एक शर्त के साथ कि वो कोई फैसला तुम्हारे सिग्नेचर के बिना नहीं ले सकता था।
जब ये बात दीदी को पता चली तो उन्हें ये नागवार था। उन दोनों में इस बात को लेकर बहुत झगड़ा हुआ, लेकिन सिंघानिया साहब नहीं माने। तब दीदी ने
तब क्या क्या किया उन्होंने?
सिंघानिया साहब का एक्सीडेंट उन्होंने ही कराया था। ये सुनकर अर्जुन के होश उड़ गए। कोई पैसे और पावर के लिए इस हद तक जा सकता है कि अपना ही सुहाग मिटा दे। अब उसकी आंखों में आंसू तक नहीं थे। वो सब कुछ बेसुध सा खड़ा होकर सुन रहा था। जीजा जी के जाने से दीदी के रास्ते का सबसे बड़ा कांटा निकल चुका था। बिजनेस में उनकी पहले से ही इन्वॉल्वमेंट थी। अब सिर्फ तुम्हें कैसे भी करके प्रॉपर्टी अपने नाम करवाना रह गया था, जिसका रास्ता भी उन्होंने ढूंढ लिया था। अर्जुन उनकी तरफ सवालिया नजरों से देखता है। प्रियंका के जरिए। प्रियंका तुम्हें पसंद करती थी, इसी बात को ढाल बनाकर वो तुम्हारी शादी प्रियंका से करवाना चाहती थी। उनका तुम्हारे ऊपर इतना अच्छा प्रभाव था कि उन्हें पूरा यकीन था कि तुम उनकी बात मान लोगे। आगे चलकर प्रियंका के जरिए वो प्रॉपर्टी अपने नाम करवा लेंगी और उन्हें पूरा भरोसा था, लेकिन उनकी ये मंशा पूरी नहीं हो पाई क्योंकि तुमने उनके सामने रिया को लाकर खड़ा कर दिया। रिया का नाम सुनते ही अर्जुन बेचैन हो उठता है। ना चाहते हुए भी उन्होंने रिया को अपनाना पड़ा। धीरे धीरे रिया भी बिजनेस में इन्वॉल्व होती गई और दीदी खून का घूंट पीती गई। सब कुछ अपने हाथ से निकल जाने के डर से वो बौखला सी गई थी। तब उन्होंने और शुभम ने मिलकर एक प्लान बनाया।
प्लान? कैसा प्लान?
शीला कुछ देर रुकती है, फिर बोलती है, तुम्हें मारने का। अर्जुन अपनी आंखें बंद कर लेता है और उसकी आंखों से आंसू गिर जाते हैं। जिसे बचपन से मां बनकर पाला, उसके लिए मन में जरा सी भी भावना कभी नहीं आई। लेकिन शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। कुछ समय पहले रिया को ये सब बात पता चल गई थी। अरे ये मॉम कहाँ चली गई? उन्हें ये फाइल देनी थी। ऐसा करती हूँ, यहाँ रख देती हूँ, जब आएंगी तो वो खुद ही देख लेंगी। वो टेबल पर फाइल रखकर जाने लगती है, तभी उसकी नजर टेबल पर रखे कुछ पेपर्स पर पड़ती है। ये क्या है? वो उन पेपर्स को देखने लगती है। ये तो डैड की वसीयत है, पर दो अलग अलग वसीयत। एक में पचहत्तर परसेंट शेयर अर्जुन का है और दूसरी में पूरा हिस्सा शुभम का। ऐसा कैसे हो सकता है? मुझे पता लगाना होगा इसके बारे में। वो मिसेस सिंघानिया को आते देख लेती हैं और पेपर्स वैसे ही रख देती है। अरे रिया, तुम यहाँ? हाँ, वो आपको ये ओब्रॉय प्रोजेक्ट की फाइल देनी थी। ओ thank you. रिया वहां से चली जाती है। मिसेस सिंघानिया की नजर वसीयत के पेपर्स पर पड़ती है। अरे ये पेपर्स शुभम ने यहीं छोड़ दिए, कितना लापरवाह है ये। अगर रिया की नजर इन पर पड़ जाती तो सारे किए पर पानी फिर जाता। दूसरी तरफ रिया उन पेपर्स के बारे में सोच रही थी। दो दो वसीयत पर क्यों? कौन सी असली है और कौन सी नकली कैसे पता करूं? मॉम से डायरेक्ट पूछ लूं? नहीं नहीं, पता नहीं वो क्या सोचेंगी मेरे बारे में। मुझे उन पर नजर रखनी होगी। अगले दिन से रिया मिसेस सिंघानिया पर नजर रखने लगती है। नजर रखने के दौरान उसे पता चलता है कि मिसेस सिंघानिया शुभम को सिंघानिया ग्रुप का एक लौता मालिक बनाना चाहती है।
इन्हीं सब चीजों से जूझते हुए वो अपने कॉलेज टाइम के सीनियर पवन से मिलती है। पवन, अर्जुन के साथ बहुत बड़ा धोखा हो रहा है। जिस माँ को वो अपनी सगी से ज्यादा मानता है, उन्हें तो सिर्फ उनकी प्रॉपर्टी के हिस्से में दिलचस्पी है।
इसमें मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ रिया?
मैं तुमसे एज अ फ्रेंड हेल्प लेने आई हूँ। मैं नहीं चाहती कि मामला कोर्ट तक जाए या कुछ भी ऐसा हो जिससे उनके रिश्ते में दरार आए।
देखो, वसीयत के खिलाफ अपील करने के सात तरीके हैं, जिसमें से एक तरीका है कि अगर धोखाधड़ी या जालसाजी से नकली वसीयत बनवाई गई है, लेकिन जैसा कि तुम नहीं चाहती कि मामला कोर्ट तक जाए, तो तुम ये कर सकती हो कि उनके खिलाफ सबूत इकट्ठा करके उन्हीं से वो नकली वसीयत ले लो, उन्हें उनकी गलती का एहसास करवाओ।
ठीक है, मैं कोशिश करती हूँ।
ओके, जैसा भी हो मुझे बताना।
उस दिन के बाद से रिया मिसेस सिंघानिया पर नजर रखने लगी। इसी दौरान उसे पता चलता है कि वो अर्जुन की शादी उससे नहीं बल्कि प्रियंका से कराना चाहती थी। एनिवर्सरी वाले दिन रिया पवन से मिलने जा रही थी, उसे इकट्ठा किए हुए सबूत दिखाने कि तभी उसे रास्ते में मिसेस सिंघानिया शुभम के साथ एक होटल में जाते हुए दिख गई। वो उनका पीछा करते हुए उस होटल में जाती हैं। वो पवन को भी वहीं बुला लेती है। मिसेस सिंघानिया और शुभम होटल के रूम में एक आदमी से बात कर रहे थे। मिसेस सिंघानिया उस आदमी से कहती है, तुम जानते हो ना तुम्हें क्या करना है? मैंने तुम्हें एक तस्वीर भेजी थी अपने सौतेले बेटे की, जिसका नाम अर्जुन सिंघानिया है। तुम्हें उसका खून करना होगा जल्द से जल्द। इसके लिए मैं तुम्हें मुंह मांगी कीमत दूंगी। ये सुनते ही रिया के होश उड़ जाते हैं। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि जिस माँ को उसने और अर्जुन ने इतना प्यार दिया, वही आज अर्जुन की जान की बाजी लगा रही है। रिया खुद को रोक नहीं पाती और कमरे में चली जाती है। उसे देखकर मिसेस सिंघानिया और शुभम दोनों घबरा जाते हैं। मिसेस सिंघानिया घबराते हुए बोलती है, रिया तो, तो तुम यहाँ? हाँ मॉम, मैं यहाँ। सोचा नहीं होगा ना कि मैं आ जाऊंगी। मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि जिंदगी में कभी आप लोगों का ये रूप देखूंगी। सच बताइए, आपको एक पल के लिए भी अर्जुन में अपना बेटा नजर नहीं आया? उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। कितना प्यार करते हैं वो आप लोगों से, और आप उसे ही मारने की साजिश रच रही हैं। छी, लेकिन मेरे होते हुए आप ऐसा नहीं कर पाएंगी। वो पास रखी टेबल से चिप निकालती है। इस चिप में आपकी सारी बातें की वीडियो रिकॉर्डिंग है। ये सब मैं अभी अर्जुन को दिखाऊंगी। इसके अलावा भी मेरे पास ऐसे कई सबूत हैं जो आप दोनों की सारी करतूतें खोल देंगे। मिसेस सिंघानिया घबराते हुए बोलती हैं, रिया मेरी बात तो सुनो, हम हाँ हम बैठ के बात करते हैं।
हाँ भाभी, प्लीज।
बैठने बिठाने का समय गया, आज मैं अर्जुन को सब बताऊंगी। वो वहां से चली जाती है। अरे तुम दोनों खड़े खड़े क्या देख रहे हो? रोको उसे वरना गजब हो जाएगा। वो सब रिया के पीछे जाते हैं। रिया होटल के बाहर बने गार्डन में आ जाती है। वो पीछे से उस गुंडे मिसेस सिंघानिया और शुभम को आते देख लेती है। वो एक पेड़ में बने छेद में उस चिप को छुपाकर वहां से भाग जाती है। उसके पीछे पीछे वो लोग भी भाग रहे थे। वो भागते भागते पवन को फोन करती है। हेलो पवन।
हाँ रिया, मैं बस पहुंचने ही वाला हूँ।
रिया हाफते हुए बोलती है, मॉम, मॉम को सब पता चल गया है।
व्हाट? कैसे?
रिया उसे सब कुछ बताती है।
तुम टेंशन मत लो और अपनी लोकेशन भेजो, मैं भी आता हूं।
रिया उसे अपनी लोकेशन भेजती है। हल्का हल्का अंधेरा होने लगा था और वो लोग एक सुनसान रास्ते पर पहुंच गए थे। रिया भी छुपते छुपाते बहुत थक चुकी थी। उसकी हिम्मत जवाब दे रही थी। फिर भी वो पूरी तरह से अपने इरादे पर टिकी हुई थी, लेकिन शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। उस गुंडे माइकल ने रिया को पकड़ लिया था। छोड़ो मुझे। वो चिप कहाँ है रिया? मुझे दे दो। कभी नहीं, मैं वो चिप मैं आप लोगों को कभी नहीं दूंगी। तुम लोगों को क्या लगता है मैं तुम्हारी इन हरकतों से डर जाऊंगी और अर्जुन को कुछ नहीं बताऊंगी? गलतफहमी है आप लोगों की। मैं अर्जुन को सब सच बता कर रहूंगी, चाहे उसके लिए मुझे अपनी जान भी क्यों ना देनी पड़े। मिसेस सिंघानिया मुस्कुराते हुए बोलती है, सही कहा तुमने, जान तो तुम्हें देनी ही पड़ेगी, क्योंकि अब जिंदा तो मैं तुम्हें अर्जुन के पास जाने नहीं दूंगी। तुम्हारी आत्मा भले आकर उसे कुछ भी बताए। <laughs> वो जोर जोर से हंसने लगती है, साथ में शुभम भी हंसने लगता है। रिया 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 डार्लिंग, क्यों पड़ी तुम इस चक्कर में? कभी कभी ज्यादा जानना भी सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। तुम जानना चाहती हो ना कि मैं अर्जुन से प्यार करती हूँ या नहीं? तो सुनो, नहीं, बिल्कुल नहीं, जरा सा भी नहीं। अरे वो तो बस एक जरिया था इस सिंघानिया ग्रुप की मालकिन बनने का। मैं भी इतने सालों से अच्छी माँ की एक्टिंग करते करते बोर हो गई थी। आज कितने दिनों बाद सुकून की सांस ले रही हूँ। हाँ, और तुम, तुम्हें क्या जरूरत थी यहाँ आने की और हमारी बातें सुनने की? अब सजा देनी पड़ेगी मुझे तुम्हें। हाँ। और वो हंसने लगती है। रिया उन्हें नफरत भरी निगाहों से देखती है। <laughs> पुअर रिया, मरना था अर्जुन को, लेकिन अब मरोगी तुम। तुम सच में उससे बहुत प्यार करती हो, इसलिए तो उसके हिस्से की मौत भी तुम ले गई। <laughs> वो ये कहकर माइकल को इशारा करती है। वो पीछे से उसे चाकू मार देता है और वो नीचे जमीन पर गिर जाती है। तब पवन वहां आ जाता है कार से और रिया को इस हालत में देखकर हैरान रह जाता है।
ये क्या किया आप लोगों ने? कानून आप लोगों को इस सब की सजा जरूर देगा। अबे चुप, कानून तो तब सजा देगा ना जब उन्हें कुछ पता चलेगा।
माइकल पीछे से पवन को भी चाकू मार देता है। न जाने रिया ने वो चिप कहाँ छुपाई होगी। अगर किसी के हाथ लग गई तो हमारा सारा भांडा फूट जाएगा।
चिल मॉम, भाभी और ये वकील दोनों मर चुके हैं, तो हमें अब ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
मिसेस सिंघानिया माइकल से कहती है, हम लोग अब यहाँ से जा रहे हैं, तुम इन दोनों की लाश को ठिकाने लगा देना, समझे?
लेकिन जब भाई भाभी के बारे में पूछेंगे तो हम क्या कहेंगे?
वो सब मैंने सोच लिया है, बस यहाँ से जल्द से जल्द निकलो और घर पहुंचो। अर्जुन अंदर तक दहल कर रह जाता है।
आपका मतलब है कि मिसेस रिया सिंघानिया माँ?
नहीं, मैं ये नहीं मानता। रिया मुझे छोड़कर कभी नहीं जा सकती। उसकी मौजूदगी का एहसास मुझे आज भी है। मिस्टर अर्जुन, संभालिए खुद को। इन सब का आपस में क्या संबंध है?
है। दीदी ये बात जानती थी कि अर्जुन रिया से बहुत प्यार करता है। उसका छोड़कर चला जाना अर्जुन को तोड़कर रख देगा। वो ये भी जानती थी कि अगर रिया की मौत की बात अर्जुन को पता चलेगी तो वो बात तह तक पहुंचने के लिए किसी भी हद तक चला जाएगा। उनके पास बस एक ही रास्ता था कि किसी तरह ये साबित कर दे कि रिया अपनी मर्जी से उसे धोखा देकर किसी के साथ भाग गई है। पवन की पत्नी अनु बहुत लालची थी और साथ ही उसका किसी और आदमी के साथ चक्कर भी था। इसी बात का फायदा उठाकर दीदी ने उसे पैसे देकर उसका मुंह बंद करा दिया और उसकी और पवन की तस्वीरों से मिलती जुलती पवन और रिया की तस्वीरें बनवा दी ताकि यह साबित किया जा सके कि रिया और पवन के आपस में एक गलत रिश्ता था।
रिडिक्यूलस।
उनके ऊपर किसी को कोई शक ना हो इसलिए मेरे अकाउंट से एक करोड़ रुपए उन्होंने अनु के अकाउंट में ट्रांसफर किए।
लेकिन एक बात समझ नहीं आ रही, आप हमें ये सब बातें खुद आकर क्यों बता रही हैं?
शीला के चेहरे पर डर साफ दिखने लगा था। वो वो रिया रिया का भूत।
What?
Sheila रोते हुए कहती है, मैं सच कह रही हूँ, रिया का भूत आया था। उसने कहा कि अगर मैं सच नहीं बताऊंगी तो वो मुझे मार डालेगी। और एक और बात, आरोही का एक्सीडेंट भी दीदी ने ही कराया था क्योंकि उसे भी सब कुछ पता चल गया था और वो तुम्हें बताना चाहती थी। अर्जुन ये सुनकर हैरान रह जाता है।
इसका मतलब कि आरोही की जान खतरे में है। इंस्पेक्टर, हमें तुरंत हॉस्पिटल चलना होगा और मुझे लगता है कि रिया जिंदा है। इन सबसे सच उगलवाने के लिए उसने ये सब किया है। आप ठीक कह रहे हैं, आप चलिए, मैं अभी अपनी पुलिस फोर्स लेकर आता हूँ।
शीला को पुलिस हिरासत में ले लेती है। आरोही का ऑपरेशन हो चुका था और उसे वार्ड में शिफ्ट कर दिया गया था। दूसरी तरफ अर्जुन हॉस्पिटल के लिए निकलता है कि तभी उसका फोन बजता है।
हेलो,
उधर से जो आवाज आती है उसे सुनकर जैसे ही अर्जुन की मरती हुई आस फिर जग उठी थी। वो आवाज रिया की थी। अर्जुन। अर्जुन अपनी आंखें बंद कर लेता है और उसकी आंखों से एक आंसू गिरता है। अर्जुन आंख बंद करके बोलता है,
रिया, रिया कहाँ हो तुम? बस अब बहुत हो गया, अब और नहीं सह सकता मैं। प्लीज मेरे पास आ जाओ रिया, प्लीज।
आऊंगी, तुमसे मिले बिना कैसे रह सकती हूँ। तुम हॉस्पिटल आ जाओ। और एक बात, मॉम और शुभम के खिलाफ सारे सबूत होटल ब्लू मून के गार्डन में राइट साइड लगे आम के पेड़ में छिप रखी हुई है।
ठीक है, मैं अभी पुलिस को इन्फॉर्म कर देता हूँ और और मैं मैं अभी आ रहा हूँ।
अर्जुन मन में खुशी भरकर हॉस्पिटल पहुंचता है और वो आरोही के वार्ड के बाहर कुछ भीड़ लगी देखता है। मिसेस सिंघानिया, शुभम, प्रियंका और डॉक्टर भी खड़े थे। अर्जुन भी उनके पास जाता है।
क्या हुआ?
अर्जुन, आरोही का वार्ड पता नहीं कैसे लॉक हो गया है, खुल ही नहीं रहा। वैसे तुम कहाँ गए थे? अर्जुन अपनी माँ की तरफ देखता है और जो कुछ भी शीला ने बताया वो सब उसके कानों में गूंजने लगता है। क्या हुआ, तुम मुझे ऐसे क्यों घूर रहे हो?
देख रहा हूँ कि गिरगिट तो यूं ही बदनाम है, असली रंग तो इंसान बदलते हैं।
मतलब?
कुछ नहीं,
मिसेस सिंघानिया मन में सोचती है, ये अर्जुन इस तरह से क्यों बोल रहा है? कहीं इसे कुछ पता तो नहीं चल गया? नहीं नहीं, पता किसे चलेगा, रिया तो मर चुकी है और आरोही इस हालत में है कि कुछ नहीं बता पाएगी। अर्जुन दरवाजे के पास जाता है और खोलने की कोशिश करता है और उससे दरवाजा खुल जाता है। सब अंदर जाते हैं। आरोही को होश आ गया था। डॉक्टर उसे चेक करते हैं।
अब ये खतरे से बाहर है। Thank you doctor.
Singhania और शुभम काफी परेशान हो जाते हैं उसे ठीक होता देखकर।
मॉम, अब क्या होगा? अगर इस आरोही ने भाई को सब कुछ बता दिया तो हम तो कहीं के नहीं रहेंगे।
Don't worry Shubham, Arjun हमसे बहुत प्यार करता है। वो ऐसे ही किसी की बातों पर विश्वास नहीं कर लेगा और मैं हूं ना, चार आंसू गिराऊंगी और वो पिघल जाएगा।
Hope so.
तभी वहां इंस्पेक्टर खुराना आ जाते हैं।
Mister Singhania and Mister Shubham, you are under arrest.
What? ये क्या बदतमीजी है? आप शायद भूल रहे हैं कि आप किससे बात कर रहे हैं।
जी नहीं, मैं बिल्कुल नहीं भूल रहा कि मैं किससे बात कर रहा हूं। मैं उनसे बात कर रहा हूं जिन्होंने अपनी बहू और लॉयर मिस्टर पवन कुमार को मारने की कोशिश की, जिन्होंने अपनी बहू के चरित्र पर कीचड़ उछालकर पुलिस को गुमराह किया, जिन्होंने मिस्टर अर्जुन को जान से मारना चाहा, जिसकी वजह से मिस आरोही आज इस हाल में है। माइकल भी आपके साथ मिला हुआ था। आपने हॉस्पिटल में उसे आरोही को मारने के लिए भेजा था ना?
क्या बकवास कर रहे हैं आप? तब तक वहां अर्जुन आ जाता है। मिसेस सिंघानिया अर्जुन के पास आती हैं। अर्जुन, देखा तुमने ये इंस्पेक्टर मेरे ऊपर कैसे कैसे इल्जाम लगा रहा है? तुम जानते हो ना कि मैं तुमसे कितना प्यार करती हूँ। भला मैं क्यों तुम्हारे साथ ऐसा करूंगी?
सही कहा आपने, भला आप मेरे साथ ऐसा क्यों करेंगी? काश ये सच होता। आपने तो माँ बेटे के रिश्ते को अपमानित कर दिया। पैसा चाहिए था, एक बार प्यार से बोल देती, मैं खुद आपको सब दे देता। ये सब करने की क्या जरूरत थी?
अर्जुन शुभम के पास आता है।
और तू, तूने भी इस सब में मॉम का साथ दिया। तुझे तो मैंने भाई से ज्यादा अपना बच्चा माना, लेकिन तुझे भी ये सब करने में जरा भी शर्म नहीं आई।
ये सच नहीं है अर्जुन, कोई हमें फंसा रहा है बेटा।
प्लीज बेटा मत कहिए, आपके मुंह से गाली लगती है। और वैसे भी मैडम, मिसेस शीला भाटिया ने हमें सब कुछ बता दिया है, और मिसेस रिया ने जो रिकॉर्डिंग की थी आपके कन्फेशन की, वो भी हमें मिल चुकी है। तो झूठ बोलने का कोई फायदा नहीं है।
मॉम, मॉम कैसे इन्वॉल्व है और ये सब क्या हो रहा है? अर्जुन उसे सब कुछ बताता है। I am sorry Arjun, मुझे इस सब के बारे में कुछ नहीं पता था। ये सच है कि मैं तुमसे शादी करना चाहती थी, लेकिन मैं इतनी गिरी हुई नहीं हूँ कि किसी की जिंदगी के साथ खिलवाड़ करूं।
जानता हूं प्रियंका, तुम्हें गिल्टी फील करने की कोई जरूरत नहीं है। तुम्हारी मॉम को तो मैं छुड़वा दूंगा, अब तुम उनके साथ ही रहना।
Thanks. Inspector Khurana Missus Singhania, Shubham और माइकल को गिरफ्तार कर लेते हैं। पुलिस की टीम अनु को भी गिरफ्तार करती है।
शाम का वक्त था। अर्जुन आरोही के पास बैठा हुआ था। आरोही बहुत धीमी आवाज में कहती है, अर्जुन मुझे तुम्हें कुछ बताना है।
मैं जानता हूँ आरोही जो तुम मुझे बताना चाहती हो। तुम बहुत अच्छी हो आरोही। मेरी जान बचाने के लिए तुमने अपनी जान खतरे में डाल दी। मेरे अपनों ने तो हद पार कर दी, लेकिन दोस्ती में मैंने धोखा नहीं खाया।
उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं।
मैं भी तुम्हें एक बात बताना चाहता हूँ। रिया का फोन आया था अभी थोड़ी देर पहले।
क्या?
हाँ, उसने मुझसे कहा कि मैं हॉस्पिटल पहुंचूं, वो मुझे वहीं मिलेगी, लेकिन पता नहीं वो अभी तक क्यों नहीं आई। मैं अभी उसे उसी नंबर पर कॉल करता हूँ।
अर्जुन रिया को फोन मिलाता है लेकिन कोई नहीं उठाता। अर्जुन काफी बार ट्राई करता है।
ये रिया फोन क्यों नहीं उठा रही?
तभी बहुत तेज हवाएं चलने लगती है और उन दोनों को पायल की खनक सुनाई देती है।
रिया, ये तुम ही हो ना? प्लीज मजाक मत करो, बहुत हो गया है सब, अब मैं और नहीं। प्लीज सामने आओ।
अचानक से कमरे में बहुत तेज रोशनी होती है और रिया की आत्मा उन दोनों के सामने आ जाती है। अर्जुन एकदम सन्न रह जाता है। उसे समझ नहीं आता कि ये क्या हो रहा है। अर्जुन घबराई हुई आवाज में बोलता है।
रिया, ये सब,
रिया हल्का सा मुस्कुराते हुए बोलती है, हाँ अर्जुन, यही सच है, मैं अब नहीं हूँ। अर्जुन के पैर लड़खड़ा जाते हैं और उसके होश उड़ जाते हैं। मैं मर चुकी हूँ अर्जुन, अब मैं वापस नहीं आऊंगी। लेकिन अगर तुम इस तरह से रहोगे तो मेरी आत्मा को कभी मुक्ति नहीं मिल पाएगी। मैं तुम्हें हमेशा खुश देखना चाहती हूँ अर्जुन। अर्जुन बस उसे देखे जा रहा था। उसकी आंखों से आंसू बह रहे। मेरी एक बात मानोगे? अर्जुन कुछ जवाब नहीं देता। उसे देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे उसकी पूरी दुनिया उजड़ चुकी हो। तुम आरोही का हाथ थाम लो।
तुम ये,
हाँ अर्जुन, ये मेरी आखिरी इच्छा है। इस दुनिया से जाने से पहले मैं तुम्हारी जिंदगी फिर से आबाद देखना चाहती हूँ। अगर तुम दुखी रहोगे तो मेरी आत्मा को कभी शांति नहीं मिलेगी, वो यूं ही भटकती रहेगी। आरोही के रूप में मैं ही तुम्हारे पास वापस आ रही हूँ अर्जुन। अर्जुन की आंखों से लगातार आंसू गिर रहे थे। रिया आरोही की तरफ देखती है। आरोही, क्या तुम मेरे अर्जुन का हाथ जिंदगी भर के लिए थामोगी? मैं जानती हूँ कि तुम मन ही मन उससे बहुत प्यार करती हो। क्या तुम उसे जिंदगी भर संभालोगी? मेरी और अर्जुन की कहानी तो किस्मत और हालात की वजह से अधूरी रह गई, लेकिन मैं चाहती हूँ hamari adhuri kahani को तुम पूरा करो। अर्जुन का हाथ थाम कर करोगी ना? आरोही अर्जुन की तरफ देखती है जो आंखों में आंसू भरे बस रिया को देखे जा रहा था। वो रिया की तरफ देखकर हाँ में सिर हिलाती है। उसकी भी आंखों में आंसू थे। Arjun, I love you and I will always love you. अपना ख्याल रखना और आरोही का भी। मेरे जाने का वक्त आ गया है, चलती हूँ। रिया की परछाई आंखों से ओझल हो जाती है। अचानक ही अर्जुन होश में आता है और घुटनों के बल बैठकर जोर से रोने लगता है।
रिया प्लीज मुझे छोड़कर मत जाओ, मैं नहीं जी पाऊंगा तुम्हारे बिना। प्लीज वापस आ जाओ।
आरोही बेड से उठकर धीरे धीरे उसके पास आती है। वो उसके कंधे पर हाथ रखती है और ना में सिर हिलाती है।
आज रिया की बरसी है, आज उसे पूरा एक साल हो गया है आरोही, इसलिए मैंने पूजा रखवाई है घर में। तुम्हें कोई
कैसी बात कर रही हो अर्जुन, मुझे क्यों कोई परेशानी होगी? रिया हमारी जिंदगी का एक अटूट हिस्सा है, उसी की वजह से आज हम साथ हैं। मैं उसकी हमेशा शुक्रगुजार रहूंगी। रिया की बरसी की पूजा हो जाती है। रात में अर्जुन और आरोही छत पर खड़े थे।
एक बात कहना चाहता हूं मैं तुमसे।
कहो ना।
तुम सच में रिया की परछाई हो। अगर तुम ना होती तो शायद मैं दोबारा कभी नहीं संभल पाता। Thank you so much.
कैसे ना होती, मैं जानती हूँ कि तुम्हारी जिंदगी में मैं कभी रिया की जगह नहीं ले सकती, लेकिन मैं तुम्हें बहुत प्यार करती हूँ अर्जुन। आरोही उदास हो जाती है। अर्जुन हल्का सा मुस्कुराते हुए कहता है।
रिया की जगह सच में मेरी जिंदगी में कोई नहीं ले सकता, लेकिन तुम्हें वो जगह लेनी क्यों है? तुम्हारे लिए मेरे मन में एक अलग जगह है जो बहुत खास है, और तुम भी बहुत इंपॉर्टेंट हो मेरे लिए।
अर्जुन अपनी बाहें फैला लेता है और आरोही उसमें समा जाती है। दूर आसमान में रिया की परछाई उन्हें यूं एक दूसरे के साथ देखकर मुस्कुरा रही थी। आज शायद सही मायने में ये अधूरी कहानी पूरी हुई थी।